तो चलिए फिर एक जर्नी की शुरुआत करने जा रहा हूँ असरवा रेलवे स्टेशन से। इस समय मैं हूँ असरवा के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर और एक पर लगी है हमारी Asarva Udaipur intercity express. वहाँ पे थोड़ा सा हल्का सा क्राउड हो गया है, अच्छा नहीं लग रहा था। और यार ये मेरे पीछे देखिए, ये कोई कंपनी है, बहुत गंदा बास आता है यार, बहुत गंदा बास आ रहा था तो बर्दाश्त नहीं हो रहा था, इसलिए प्लेटफॉर्म नंबर दो पर आ गया हूँ। हालांकि जाना उस पर ही है। तो बता दूँ आपको कि मैं जर्नी करने जा रहा हूँ ट्रेन नंबर उन्नीस सात जीरो चार असरवा से चलकर उदयपुर को जाने वाली Asarva Udaipur intercity express में। असरवा से उदयपुर जाने के लिए अपनी ये इंटरसिटी एक्सप्रेस जो है ये दो सौ छियानवे किलोमीटर की दूरी तय करती है पाँच घंटा चालीस मिनट में चौदह हॉल्ट के समय से हम काफ़ी पहले स्टेशन पे आ गए थे, लगभग पाँच बजे मैं स्टेशन पे आ गया था और अभी भी छः बज गया, चालीस मिनट है गाड़ी निकलने में भी। बाकी ये अपना डीजल लोकोमोटिव जो अपनी असरवा इंटरसिटी एक्सप्रेस को पुल करके उदयपुर तक लेके जाएगा। मैं इस रूट पे सेकंड टाइम ट्रैवल कर रहा हूँ सेम गाड़ी के साथ। एक्चुअली मानसून के चक्कर में यार बारिश का इस बार कहीं भी ठिकाना नहीं है, पूरे मुंबई में बारिश जिस हिसाब से होनी चाहिए उस हिसाब से हो नहीं रही है। और बीच में मैंने लगभग डेढ़ महीना कोई वीडियो नहीं डाला गर्मी की वजह से, कि कहीं निकलने का मौका ही नहीं मिल रहा था और टिकट भी नहीं मिल रही थी और गर्मी भी बहुत नेक्स्ट लेवल पे था, जिसकी वजह से मैंने ट्रैवल ही नहीं किया था। तो अब शुरू किया है मानसून के चक्कर में, तो अब बारिश भी नहीं मिल रही है। तो देखते हैं इस रूट पे, ये रूट बहुत ज़बरदस्त है। आ, लोग कहते हैं कोकण में बहुत खूबसूरती है, मानसून में बहुत सुंदर दिखता है, लेकिन नहीं, आ, उसके कंपेयर में एकदम ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत बहुत अच्छा है ये रूट। आप ट्रैवल करिए एक बार, मैंने भी ट्रैवल किया है और अच्छा है बहुत, यही कह सकता हूँ। बाकी ये जो असरवा रेलवे स्टेशन है बहुत ही छोटा सा रेलवे स्टेशन है, कुछ ज़्यादा एमिनिटीज़ नहीं है। बाकी स्टेशन के बाहर इसका थोड़ा कंस्ट्रक्शन का काम चालू है, आ, शायद इसको रिनोवेट करते हैं, शायद इसको रिनोवेट कर रहे हैं। बाकी असरवा जो है वो तीन प्लेटफॉर्म का स्टेशन है और आ, कुछ यहाँ पे ज़्यादा एमिनिटीज़ नहीं है, जैसा कि मैंने बताया। खाली एक कैंटीन है, पेंट्री बोल सकते हैं, जहाँ पे आपको खाने पीने की चीज़ें मिलती हैं, बाकी और कुछ चीज़ें यहाँ पे है नहीं। तो चलिए तैयार हो जाइए। तो अपनी असरवा इंटरसिटी एक्सप्रेस बिना एक मिनट की देरी से छः बजकर चालीस मिनट पे डिपार्ट हो रही है असरवा रेलवे स्टेशन से। और अब हम लोग चल रहे हैं ब्यूटी देखने। अरे वो ब्यूटी नहीं, ग्रीनरी देखने चल रहे हैं और माउंटेन देखने चल रहे हैं।
नरोड़ा नरोड़ा छः किलोमीटर की दूरी तय करके हमारी Asarva Intercity express पहुंची है अपने सेकंड हॉल्ट पे, जिसका नाम है नरोड़ा। बाकी नरोड़ा जो है चार प्लेटफॉर्म का स्टेशन है, जहाँ पे आठ ट्रेन आके हॉल्ट करती है और यहाँ से कोई भी ट्रेन ऑरिजिनेट या टर्मिनेट नहीं होती है। कि यार इस रूट पे ना जितना प्यारा वो रूट है ना, उतने ही प्यारे प्यारे स्टेशन भी है यार। देखिए एकदम खाली खाली स्टेशन है और अच्छा लगता है यार, जैसे इस रूट के स्टेशन भी अच्छे हैं। पचासी किलोमीटर की दूरी तय करके हमारी Udaipur Intercity express पहुंची है अपने छठे हॉल्ट पे, जिसका नाम है हिम्मतनगर। बाकी हिम्मतनगर की बात करें तो इसका स्टेशन कोड है एच एम टी और तीन प्लेटफॉर्म का स्टेशन है, जहाँ पे दस ट्रेन आके हॉल्ट करती है और यहाँ से एक ट्रेन ऑरिजिनेट होती है और एक ट्रेन यहाँ पे टर्मिनेट होती है। बाकी गाड़ी का यहाँ पे पाँच मिनट का ही हॉल्ट है, लेकिन गाड़ी जो है यहाँ पे बीस मिनट पहले पहुँची है, लगभग पच्चीस मिनट हमारी गाड़ी यहाँ पे रुकेगी। और यार रास्ते में मोर वगैरह बहुत थे, मैं लेने की कोशिश कर रहा था फ़ोटो, लेकिन जब तक मैं ले रहा था तब तक ट्रेन आगे निकल जा रही थी, तो मैं उसमें पीछे रह जा रहा था। बाकी अब यहाँ से कुछ खाने पीने का जुगाड़ करते हैं, क्योंकि सुबह हो गया है, चाय नाश्ता कुछ हुआ नहीं है, तो कुछ चाय नाश्ता का जुगाड़ करते हैं। और देखिए ये तीस रुपये का समोसा है और दस की चाय, चालीस रुपये खर्चा किया है मैंने। अब नाश्ता करते हैं, उसके बाद अब से मिलते हैं अगले स्टॉप पे या डिपार्चर पे मिलते हैं।
जय अम्बे।
एक सौ सत्ताईस किलोमीटर की दूरी तय करके हमारी इंटरसिटी एक्सप्रेस पहुंची है समलाजी रोड रेलवे स्टेशन पर, जिसका स्टेशन कोड है एस जे एस। तीन प्लेटफॉर्म पर स्टेशन है जहाँ पे आठ ट्रेन आके हॉल्ट करती है और यहाँ से कोई भी ट्रेन ऑरिजिनेट या टर्मिनेट नहीं होती है। बाकी यार जिस चीज़ के चक्कर में मैं आया था इस रूट पे, वो ना ही बारिश है, और मैं तो अच्छा सोचा था कि मानसून होगा और सब जगह ग्रीनरी होगी, अच्छे अच्छे पहाड़ देखने के लिए मिलेंगे। पहाड़ तो है बट बारिश नहीं है, और बारिश नहीं है तो उस पर ग्रीनरी नहीं है। बाकी कैसे होगा देख लीजिए रीज़न। यार जो जो सोच के जा रहा हूँ वो चीज़ हो ही नहीं रही है। ऐसे मैंने नासिक वाला रूट किया, वहाँ पे भी बारिश उतनी ठीक ठाक मिली नहीं, और अभी यहाँ पे भी यही सीन है। देखते हैं अभी आगे क्या होता है। आगे अभी हो सकता है कि हो बारिश। बाकी गर्मी एकदम नेक्स्ट लेवल पे है, मौसम बना हुआ है लेकिन बारिश आ नहीं रही है, और धूप भी है उसमें थोड़ा थोड़ा। बाकी दो मिनट का ही हॉल्ट है गाड़ी का, तो चलते हैं ट्रेन को बोर्ड करते हैं। तो समला जी से हमारी गाड़ी डिपार्ट हुई है। बाकी ये नहीं कह सकते कि पेड़ों को काटा जा रहा है, एक्चुअली जो टहनियाँ बढ़ गई थी और ट्रेन की तरफ आ रही थी तो उसको काटा गया। पहले मुझे लगा कि पेड़ को ही काटा गया है, लेकिन नहीं, और जो टहनियाँ ज़्यादा बड़ी हो गई थी और ट्रेन की तरफ आ गई थी उसको काटा गया है।
पिछली बार जब मैं आया था तो ये सारे जो पहाड़ हैं एकदम हरे भरे थे और बहुत अलग ही नज़ारा था, लेकिन इस बार सब सूखा सूखा है। और उसी के बेस पे मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला कि बहुत ही खूबसूरत सा नज़ारा होगा। नज़ारा तो अच्छा है एक्चुअली, लेकिन बारिश हो गई रहती तो बारिश का कुछ ठिकाना नहीं है यहाँ पे अभी। तो एक सौ सत्तावन किलोमीटर की दूरी तय करके हमारी इंटरसिटी एक्सप्रेस पहुंची है राजस्थान के बच्चीवाड़ा रेलवे स्टेशन पर, जिसका स्टेशन कोड है बी एच डब्ल्यू ए। दो प्लेटफॉर्म का स्टेशन है जहाँ पे छः दो प्लेटफॉर्म का स्टेशन है जहाँ पे छः ट्रेन आके हॉल्ट करती है और यहाँ से कोई भी ट्रेन ऑरिजिनेट या टर्मिनेट नहीं होती है। बाकी बच्चीवाड़ा जो है रेलवे के हिसाब से अजमेर डिवीज़न में आता है और गाड़ी के यहाँ पे सिर्फ दो मिनट का हॉल्ट है, लेकिन गाड़ी एकदम कट टू कट टाइम पे चल रही है। वो अलग बात है कि आ, रूट की जो खूबसूरती थी वो देखने के लिए नहीं मिल रही है, लेकिन यार ये फिर भी ये रूट अपने आप में एक अलग है। बाकी इंजन तो मैंने आपको दिखाया, लेकिन फिर से एक बार आपको दिखाता हूँ इंजन। बाकी एक पानी की बॉटल ली है, बाकी एक पानी का बॉटल लिया है, बीस रुपये का है। जैसा बताया इस रूट पे उतना डेवलपमेंट नहीं है, ये हर प्लेटफॉर्म पे एक आध एक आधी पेंट्री है। चलो ट्रेन को बोर्ड करते दो बार ऑन दे दिया उसने। वो ज़्यादा पेंट्री कार वगैरह नहीं है, जिसकी वजह से चीज़ें थोड़ी कम मिल रही हैं, तो वो ब्रांड वगैरह साइड में रखते हैं। बीस रुपये का पानी ले लिया है, ठीक है।
एक सौ सत्तानवे किलोमीटर की दूरी तय करके हमारी इंटरसिटी एक्सप्रेस पहुंची है रिखबदेव रेलवे स्टेशन, जिसका स्टेशन कोड है आर डी डी। तीन दो प्लेटफॉर्म का स्टेशन है जहाँ पे छः ट्रेन आके हॉल्ट करती है और यहाँ से कोई भी ट्रेन ऑरिजिनेट या टर्मिनेट नहीं होती है। बाकी गाड़ी का यहाँ पे दो मिनट का ही हॉल्ट है यार, लेकिन <laughs> मज़ा नहीं आ रहा है यार। वो चीज़ जिस चीज़ के लिए मैं इस रूट पे दोबारा आया हूँ वो चीज़ नहीं है यार। और स्टेशन वगैरह यार बहुत सुंदर है, लेकिन यार वो जो माउंटेन है, माउंटेन के साथ ग्रीनरी थोड़ी कम है यार। थोड़ी कम क्या है यार, बारिश ही नहीं है, कहीं भी बारिश नहीं है। मुंबई में बारिश नहीं है, इस साइड बारिश नहीं है, उधर नासिक सिकंदराबाद सब टर्न हो गया है, बट बारिश नहीं है कहीं। हाँ ये देखिए, ये इस गाड़ी के जनरल कोच की हालत है। कुछ भीड़ नहीं है, सीट बराबर आदमी है, कहीं कहीं तो सीट भी खाली है, ऊपर की सीटें खाली है। तो इस ट्रेन से अगर आना हो तो आप जनरल से भी ट्रैवल कर सकते हो।
तो दो सौ पचासी किलोमीटर की दूरी तय करके हमारी इंटरसिटी एक्सप्रेस पहुंची है उमरा रेलवे स्टेशन, जिसका स्टेशन कोड है यू एम ए आर. तीन प्लेटफॉर्म पर स्टेशन है जहाँ पे छः ट्रेन आके हॉल्ट करती है और यहाँ से कोई भी ट्रेन ऑरिजिनेट या टर्मिनेट नहीं होती है। बाकी गाड़ी यहाँ पे दस मिनट पहले आ गई है, दो मिनट का हॉल्ट था जिसकी वजह से काफ़ी टाइम से रुकी हुई है। उमरा जो है इस गाड़ी का लास्ट हॉल्ट है, इसके बाद डायरेक्ट उदयपुर ही है। एक्चुअली मुझे लगता है कि मैं इस रूट पे थोड़ा जल्दी आ गया हूँ। मुझे इस रूट पे ऑलमोस्ट बीस या आज जो डेट है वो है सत्ताईस जून, ठीक है, और मुझे यहाँ इस रूट पे ट्रैवल करना चाहिए था ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस जुलाई के आसपास करना चाहिए था। तो जैसा मैं सोच रहा था वैसा ये रूट मिलता मुझे। बाकी ठीक है यार, अभी ऑप्शन नहीं था। हाँ, जैसे आपको पता है मैं जॉब करता हूँ यार, और छुट्टी वो सब बड़ा मगजमारी था, जिसकी वजह से यहाँ जहाँ बन पड़ा वहाँ छुट्टी लेके मैंने वीडियो बना लिया है। अभी तब तक का इंतज़ार करता छुट्टी मिलती या नहीं मिलती, वो सबसे बड़ा इशू था।
उसी वजह से यहाँ
क्लाइमेट बहुत क्लाइमेट बहुत
टूरिस्ट अट्रैक्शन होता है।
क्लाइमेट यहाँ का इतना अच्छा है। मैं आपको बताऊँ, मैं चार साल रहा हूँ, मैंने कभी घर में कूलर नहीं चलाया तब गर्मी में। इतना अच्छा क्लाइमेट है।
इतना गर्मी है। हाँ वो गीली नहीं होगी लेकिन लग पेट और अंदर का ये वाली। हाँ हाँ ये खाली है।
दो सौ छियानवे किलोमीटर की दूरी तय दो सौ छियानवे किलोमीटर की दूरी तय करके हमारी Asarva Udaipur intercity express आ पहुँची है उदयपुर। अपने समय से लगभग बारह मिनट पहले आ गई है। इसका बारह तीस का यहाँ पे आने का टाइमिंग था और बारह अठारह को यहाँ पे आ गई है। और बाकी जर्नी एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है यार इस गाड़ी का। पहले भी मैंने इसे जर्नी किया तभी भी एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, गाड़ी बहुत मस्त है। बस ये है कि थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेती है। स्टॉपेज चौदह दो सौ किलो ढाई ऑलमोस्ट तीन सौ किलोमीटर के लिए चौदह हॉल्ट कर दिया है। तो बस ये चीज़ को साइड में रखें तो बहुत बढ़िया है। छः घंटा लेता है, ठीक है, वो भी चलने जैसा है, कुछ ठीक उसके लिए कुछ नहीं बोल सकते। बाकी बहुत अच्छी गाड़ी है। आ, कभी इस रूट से ट्रैवल करना है तो ये गाड़ी आ, है, ट्रैवल करने लायक है। और होप करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और आ, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फिर यहाँ से मेरी नेक्स्ट जर्नी है, तो अगली जर्नी की मैं तैयारी करता हूँ और इसके बाद वीडियो ख़त्म होने के बाद आपको पता है क्या करना है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।